दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर मैं बात करने वाला हूं CCL delhi के बारे में। CCL delhi के जो भी ट्रायल्स होने वाले हैं अपकमिंग अगले सीजन के, उसके बारे में बात करूंगा। साथ में मैं आप लोगों को ये बताऊंगा कि अगर आपको रजिस्ट्रेशन करना है अभी भी तो आप कर सकते हो या फिर नहीं। तो पूरी जानकारी इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को देने वाला हूँ। तो वीडियो को शुरू करने से आप पहले आप एक छोटा सा लाइक ज़रूर कर देना और चैनल को अभी तक आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर देना ऐसी ही वीडियो सबसे पहले पाने के लिए। सबसे पहले मैं आपको शॉर्ट के अंदर ये समझाता हूँ कि CCL delhi है क्या। CCL delhi एक प्राइवेट लिमिटेड एक क्रिकेट लीग है जो कि अपना टूर्नामेंट है वो हर साल कराती है। इस साल इनका टूर्नामेंट हो चुका है, आप सब लोगों ने पहले भी पार्टिसिपेट किया होगा और फिर से इनके जो अगले सीजन के ट्रायल्स हैं वो ओपन हो चुके हैं। इन ट्रायल्स को कोई भी दे सक-, सकता है। और मैं आपको ये भी बता दूं कि under 16, under 19, under 23 तो ये है एज कैटेगरीज, under 25 भी है। तो ऐसी एज कैटेगरीज होती है CCL delhi के अंदर। तो आप अगर इन एज कैटेगरी के अंदर आते हो तो आप इनके ट्रायल आराम से दे सकते हो। इनके ट्रायल बिल्कुल फ्री में होते हैं और जो इनके रजिस्ट्रेशन की फ़ीस है वो भी नहीं लगती है। बट यहाँ पर सिक्योरिटी आप लोगों से ली जाती है जो कि पाँच सौ रुपये होती है, वो भी आपसे ग्राउंड पे ही ली जाती है। ग्राउंड पे आपसे पाँच सौ रुपये इसलिए लिए जा-, लिए जाते हैं, अगर आपका सिलेक्शन होता है तो जो सिलेक्शन मैचेस की फ़ीस है उसके अंदर से वो पाँच सौ रुपये माइनस हो जाते हैं, और बट अगर आपका सिलेक्शन नहीं होता तो वो आपको रिफंड कर दिए जाते हैं ऑन ग्राउंड ही। मैं आपको ये बता दूं कि ये सिक्योरिटी इसलिए ली जा रही है क्योंकि कुछ ऐसे केसेस हुए हैं जहां पर कुछ प्लेयर्स ने फ्रॉड करने की कोशिश की है और बहुत ज़्यादा कंपनी को लॉस भी किया है, इसीलिए सिक्योरिटी का ये रखा गया है। पहले ये सिक्योरिटी का नहीं था, तो आप सब लोगों को बिल्कुल भी डाउट नहीं होना चाहिए इस चीज़ में। तो चलिए मैं आपको इनकी वेबसाइट पर लेकर चलता हूँ और बताता हूँ कि कैसे इनमें रजिस्ट्रेशन करना है और इनके ट्रायल्स की डेट क्या-क्या है। दोस्तों मैं आ चुका हूं इनकी वेबसाइट पे और इसका लिंक मैं आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करा दूंगा। सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि आपको रजिस्टर नाउ पे क्लिक कर देना है। उसके बाद में आपको यहां पर अपनी डिटेल्स भर देनी है, जैसे कि आपका नेम क्या है, ईमेल क्या है, उसके बाद में फादर्स नेम क्या है, मदर्स नेम क्या है, फ़ोन नंबर डालना है, व्हाट्सअप नंबर डालना है और डीओबी डालनी है। साथ में अपना जेंडर सेलेक्ट करना है, फिर नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद में आप के लिए एक दूसरा फॉर्म खुल जाएगा जो कि प्लेयर्स प्रोफाइल करके है। तो मैं एक बार इस फॉर्म को फिल करके दिखाता हूँ और आपको अगला फॉर्म भी दिखा देता हूँ। पहला फॉर्म बनने के बाद में दूसरा फॉर्म खुल जाएगा जो कि प्लेयर प्रोफाइल करके है। तो यहाँ पर आपको अपना एड्रेस डालना है, साथ में डालना है अपना स्टेट और पिन कोड डाल देना है। उसके बाद में नेक्स्ट पे क्लिक करना है और फिर आपके सामने एक आखिरी फॉर्म आएगा फाइनल सेटअप करके। तो मैं इस फॉर्म को फिल करने के बाद में आपको लास्ट वाला जो फॉर्म है वो भी दिखा देता हूँ। तो फाइनल सेटअप पे आने के बाद में आपको यहाँ पर सबसे पहले अपना गेम का फॉर्मेट सेलेक्ट करना है, अपनी एज सेलेक्ट करनी है, कैटेगरी सेलेक्ट करनी है। उसके बाद में आपको यहाँ पर स्पॉन्सरशिप अकेडमी ट्रायल सेलेक्ट करना है, फिर अपनी जगह जहाँ पर आपको ट्रायल देना है कौन से स्टेट में है, फिर सिटी सेलेक्ट करनी है, ट्रायल की डेट सेलेक्ट करनी है, डायरेक्ट पे क्लिक करना है यहाँ पर और आपको यहाँ पे यूट्यूब सेलेक्ट कर लेना है, क्योंकि आप यूट्यूब से ही तो देख रहे हो इसके बारे में। और फिर आपको I am not a robot पे क्लिक करना है। कैप्चा को फिल करने के बाद में रजिस्टर नाउ पे क्लिक कर देना है। ऐसे आपका रजिस्ट्रेशन है वो सक्सेसफुली हो जाएगा। चलिए मैं आपको लेके चलता हूँ फिर से और बताता हूँ कि इनके ट्रायल्स कब होने वाले हैं। तो जो ट्रायल्स की डेट है वो कुछ इस तरह की है। तीस नवंबर को, को दिल्ली के अंदर होगा इनका cricket trial. तो दिल्ली के जो भी प्लेयर्स हैं वो जल्दी से रजिस्ट्रेशन कर लेना, फ्री है रजिस्ट्रेशन। बात करते हैं दूसरे ट्रायल की, तो वो होने वाला है लखनऊ के अंदर 29 नवंबर को, यानी कि दिल्ली के ट्रायल से एक दिन पहले होगा और रजिस्ट्रेशन अभी भी ओपन है लखनऊ के लिए, तो जल्दी से जाके रजिस्ट्रेशन करा ही लेना। और जयपुर के अंदर होगा एक दिसंबर को इनका cricket trial. तो ये है इनके cricket trials की डेट। साथ में आपको ये एक और बार रिमाइंड करा दूं कि इसमें ट्रायल फ्री है बट सिक्योरिटी लगती है। सिक्योरिटी देखो ये तरह की चीज़ है कि अब जब आप ट्रायल में जाओगे तो आपको सिर्फ फाइव हंड्रेड रुपीज़ इनको जमा कराने होंगे। अगर आप उसके अंदर सेलेक्ट हो जाते हो तो आपकी सिलेक्शन फीस में से डिडक्ट हो जाएगा, बट अगर आप सेलेक्ट नहीं होते तो आपको रिफंड कर दी जाएगी ऑन ग्राउंड ही।